नमस्कार दोस्तों, आपका Time News में स्वागत है। आज जो Time News जो chunav yatra हम लोग लेकर पहुंचे हैं जो sirsaganj विधानसभा में, जो कि इसका जो जिला है, जिला पड़ता है firozabad. तो firozabad के जो ग्राम हम लोग पहुंचे हैं, ग्राम गुमानी नगल नगला गुमानी नगला गुमानी में हम लोग पहुंचे हैं और यहाँ का कुछ चुनावी सर्वे करने जा रहे हैं। तो काफ़ी लोग यहाँ पर अभी एकत्रित हो रहे हैं और भी लोग आ रहे हैं और आ, लोगों के पास चलकर बात भी करेंगे। जैसे दादाजी खड़े हैं, दादाजी से बात करेंगे। नमस्ते दादाजी, आपका नाम क्या है?
नमस्ते। मेरा नाम महावीर महावीर सिंह।
इधर आ जाइए आप, गाड़ी आ रही है। क्या नाम है आपका? महावीर सिंह जी।
हाँ जी।
तो आप दादाजी मुझे ये बताइएगा, जैसे आ, हम लोग chunav yatra निकाल रहे हैं, गांव-गांव जाकर आ, लोगों का माहौल ले रहे हैं कि माहौल क्या है, किसका प्रभाव ज़्यादा है, तो क्या लग रहा है आपको 2022 में आ, किसकी सरकार आपको?
हाँ हाँ हाँ। हम तो मोदी दे रहा वो वोट सिवाय भाजपा के अलावा मैं किसी को नहीं दूँगा।
भाजपा को दोगे आप?
हाँ
भाजपा को।
हाँ भाई।
क्या और भी ए, ए, एक भैया जी खड़े हैं, मैं भैया जी से पूछ रहा हूँ। भैया जी नमस्ते, आपका नाम क्या है?
रितेश।
रितेश जी। तो आप पढ़ाई तो कर रहे होंगे?
जी बिल्कुल कर रहा हूँ।
अच्छा, आ, किस चीज़ की पढ़ाई कर रहे हैं आप? कंपटीशन वगैरह क्या?
कंपटीशन भी कर रहा हूँ, ग्रेजुएशन भी कर रहा हूँ।
अच्छा, ग्रेजुएशन। तो आप मुझे ये बताइएगा कि आपका वोट तो बन गया होगा, वोट डाला था आपने पहली बार?
जी डाला था।
तो जैसे 2022 में क्या लग रहा है, क्योंकि आज मैं आपके गांव में आया हूँ चुनावी माहौल पता करने, 2022 में किसकी सरकार ले, इस सरकार से आप परेशान हैं या नहीं हैं, या परिवर्तन देखना चाहते हैं, तो, आ, कुछ बताइए।
हाँ, इस सरकार से तो अच्छा है कि आगे मतलब आ, हम जिसको सेलेक्ट करेंगे वो मे भी हो सकता है कि और इम्प्रूवमेंट करे गवर्नमेंट, तो हम अपने अकॉर्डिंग अच्छी सरकार ही सेलेक्ट करेंगे।
अच्छा, जैसे आ, आपको क्या लग रहा है कि क्योंकि युवा काफ़ी बेरोज़गार है इस, और ये काफ़ी बड़ा एक मुद्दा ही बना हुआ है, वैकेंसियाँ नहीं निकल रही हैं, तो इसको आप किस नज़रिए से देखते हैं?
नज़रिया तो कुछ नहीं ऐसा है कि वैकेंसी तो देखो इनफ निकली है इस गवर्नमेंट में, ऐसा कुछ नहीं है कि वैकेंसी नहीं निकली है, पिछली गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग काफ़ी वैकेंसी निकली है।
हम्म, अच्छा,
और मैं उम्मीद करता हूँ गवर्नमेंट से कि आगे जो जो भी गवर्नमेंट आएगी उस गवर्नमेंट में भी वैकेंसियाँ निकलेंगी, जो भी जो भी गवर्नमेंट आए।
नहीं, युवा तो यही कहते हैं कि अभी जैसे यूपी टेट का जो पेपर हुआ था वो कह रहे थे कि लीक हो गया है, ऐसा कुछ।
हाँ, तो उसके लिए तो मैं यही कहूँगा कि उसमें तो आ, भाजपा सरकार की थोड़ी आ, ढील रही है, क्योंकि योगी सरकार ने आ, इतनी ज़्यादा छूट दे रखी है कि इसकी वजह से आ, यो आ, जो पेपर लीक करते हैं उनको उनका कुछ होता नहीं है। इससे जो युवा लोग हैं जो कंपटीशन की तैयारी करते हैं, प्रतियोगी छात्र हैं, उनको इससे बहुत बड़ा नुकसान होता है।
तो 2022 में आपको क्या लग रहा है? 2022 काफ़ी नज़दीक आ गया, दिसंबर हाँ मतलब जाने ही वाला है और लगभग आठ नौ दिन में जनवरी आ जाएगी, मतलब 2022 आ जाएगी, जो कि पूरा यूपी का महायुद्ध होने वाला है, मतलब चुनाव होने वाला है। तो उसमें आपको क्या लग रहा है?
हाँ, ऐसा है देखो अ, अभी तो कुछ कहा नहीं जाता है, जैसे आगे जैसे चुनावी दौर चलेगा ना उसके अकॉर्डिंग हम देखेंगे किसको देना है वोट।
नहीं तो देख सकते हैं यहाँ कुछ महिलाएं भी खड़ी हुई हैं, मैं इन लोगों से बातचीत करूंगा, चुनावी माहौल पता करूंगा। तो आ, नमस्ते आंटी जी, आ, हम लोग चुनाव यात्रा निकाल रहे हैं, जैसे आप वोट डालती होंगी, आपकी उम्र भी बहुत ज़्यादा हो गई है, तो आपने पिछली बार भी वोट डाला होगा और अभी भी आप वोट डाल रही हैं, तो 2022 में आपको क्या लग रहा है, क्योंकि 2022 आने वाला है और किसको वोट आपका जाएगा?
हाँ हाँ।
इस सरकार से परेशान है या नहीं आपको?
अरे लला जी तो मालूम पड़ा ही ना चले गए। <laughs> वोट आन तो दो पहले।
नहीं आपके नहीं, जैसे योजना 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 के माध्यम से आपको सिलेंडर दिया गया था, उस सिलेंडर को आपकी जो कीमत कीमत ठीक है या अभी महंगाई हो गई है?
परेशान तो सब ही हैं हैं। का कीमत एक हज़ार में आ रहा लला तो।
एक हज़ार में आ रहा है, तो आप भरवा रही हैं?
हाँ। नहीं भरवा रहे घरे पड़ो है।
घर पड़ो है, तो रोटी किससे किस पे करती हैं आप फिर?
हम्म।
चूल्हे पर?
चूल्हे पे।
अच्छा, चूल्हे पर।
तुम तो चूल्हा ही बनाए रहे भैया चूल्हे बनाए रहे।
अच्छा, तो इस सरकार से परेशानियां क्या हैं आपको?
अरे लला क्या बताएं तुम्हें परेशानी।
नहीं तो आप तो वोट डालती ना।
लाभ है जितने लाभ है उतनी परेशानी है बराबर में चल रही है।
अच्छा, नहीं जैसे आ, और भी लोग हैं काफ़ी, इस सरकार में लोग कहते हैं कि महिलाएं सुरक्षित हैं, पहले नहीं थी।
और क्या है? कोई सुरक्षित ना है नहीं कछु सुरक्षित ना है।
हम्म? कुछ नहीं है।
का एक अब गैस आ रही है एक हज़ार रुपया।
अच्छा गैस,
अब ये खाना ही ना बन रहा है तो कहाँ सुरक्षित है? बता।
अच्छा खाना नहीं बनना, तो आप चूल्हे पर बना तो रही हैं ना?
और का है? हाँ चूल्हे बनाए रहे।
अच्छा, तो जैसे आ, मतलब आपकी उम्र भी आ, बहुत ज़्यादा है, जैसे
सरकार खूब दे रही है लला जी चावल गेहूँ सब चीज़ दे रही।
आ, सब चीज़ दे रही हैं। हाँ, वो दो दो महीने आ, मतलब आपको एक महीने में दो बार राशन मिल रहा है?
हाँ मिल रहा।
मिल रहा है। तो और भी लोग हैं। आंटी जी आप कुछ कह रही थी?
कह तो दई तो कह तो रहे सल यही कह रहे सिलेंडर तो हज़ार रुपया को दे रहे हैं।
नहीं नहीं आप बताइए ना, तो आप भरा रही हैं या नहीं भरा रही?
अब पैसा ही ना सब भराएँगे।
पैसा नहीं है आपके पास।
हाँ। महँगाई ज़्यादा है तो क्या हाँ महँगाई ज़्यादा कहते भरा लेंगे।
अच्छा, मह, महंगाई ज़्यादा है। अच्छा, तो 2022 में परिवर्तन देखना चाहती हैं क्या और किसी को?
हाँ। का?
2022 में जो आ, वोट डलेंगे उसमें आप यही सरकार को वोट देंगे या कोई परिवर्तन, कोई दूसरा बदलाव?
जाई देंगे।
जय को दोगे? तो आप क्या नहीं है सिलेंडर?
ना जाए जाए काय को देंगे जो बनेगा तिन्ने वोट पड़ेंगे तिन्ने।
नहीं, वोट तो इनके भी पड़ेंगे ना आप।
इन्हें के पड़ेंगे वोट तो जब वोट की वो आ जाए तब देंगे।
अच्छा, आप बताना नहीं चाह रही हैं, बाद में ही बताएंगे। तो आपको
हाँ।
ये भैया खुलासा तो सब बातें कह दे जाएगा।
आपको क्या लग रहा है आंटी?
हैं? आंटी जो जो है सो सब संग ही देंगे।
आपको क्या लग सिलेंडर आप आप भरवा रही हैं?
कहाँ भरवाए भैया? रोटी चूल्हे पर बनना है पैसे नहीं तो कहाँ से भरवाए हाँ।
चूल्हे पर बन रही है रोटी। अच्छा, तो जैसे 2022 में चुनाव आ रहा है, हर बार आपने पिछली बार भी वोट डाला होगा, पिछली बार किसको दिया था?
हम्म। अब इसका बताए थे जक दे दे।
नहीं, पिछली बार की बात कर रहा हूँ, पिछली बार तो निकल गया।
पिछले बार तो जो गाँव प्रधान हो गया तो हाँ
मोदी साहब को।
मोदी साहब को दिया था।
हाँ मोदी साहब के दे सब कोई।
अच्छा, सब लोगों ने दिया था।
हम्म।
तो अब मोदी साहब आपकी सुनवाई नहीं कर रहे हैं?
है?
सुनवाई कर रही थी महँगाई कर रहे हैं आटा
हाँ,
हाँ।
रोड रोड वो गैस भरी ना जा रही है चूल्हे पे खाना बनना हुआ है।
अच्छा, परेशान है आप लोग।
हाँ कहीं परेशान नहीं है।
हाँ।
अच्छा, तो अभी आप आप लोग कहाँ से आए?
हम्म। आप लोग तो बहुत दूर से चालक चलो से गल्ला लेवे आए सवेरे के आए हैं हाँ।
अच्छा, गल्ला लेने आई थी आप इतनी दूर?
और इतने ही दूर हम लोग की कोठा है तो क्या करे भैया?
तो गल्ला तो आपका ही नहीं, कहाँ है?
हैं? आ रहे वो टेंपू ला दो।
अच्छा, ऑटो पे, ऑटो पे आपने गल्ला मंगाया।
हाँ हाँ। ऑटो ही पर आते हैं हम लोग बहुत।
अच्छा, क्या क्या मिला आपको?
जी मिले जी चना तेल राफाइंड नमक।
दिखाओ दिखाओ, कित, कितना मिला है ये?
लो ले ये राफाइंड भी गल्ला तो गल। लो।
ये अच्छा, मतलब एक एक घर में एक ही रिफाइंड दी जाती है, एक एक लीटर की है।
हम्म। और का हाँ। पाँच यूनिट पर एक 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 ही दे।
पाँच यूनिट में तो एक मिलेगी, एक लीटर।
एक ही को मिलेगी।
अच्छा, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं और भी आ, बहुत सारे लोग हैं, मैं इन लोगों से भी पूछूंगा। आपका आपका नाम क्या है?
गीता।
तो आप आप भी राशन लेने आई थे, तो राशन आपको मिल गया?
हाँ हाँ। हाँ।
क्या कितने रुपए लगे आपके?
रुपये नहीं लगे फ्री वाला फ्री मिला।
फ्री मिला? फ्री मिला।
हाँ।
क्या क्या मिला आपको?
रफान और चना और नमक।
रिफाइंड, चना, नमक।
हाँ।
तो गेहूं चावल मिले?
हाँ गेहूँ चावल मिले हैं।
जैसे 2022 में चुनाव आ रहा है, 2022 में चुनाव आ रहा है, आपको जानकारी होगी।
हम्म हम्म
तो आ, मैंने आ, जो आपके अभी साथी थे, ये लोग जितनी महिलाएं थी, मैंने सिलेंडर के बारे में पूछा, वो लोग कह रहे हैं कि मैं सिलेंडर नहीं भरा पा रही हूँ।
हम्म।
तो आप सिलेंडर भरा पा रही हैं?
मतलब भरा पा रहे हैं मजबूरी से भरा पा रहे हैं।
कितने का भर रहा है?
जी साढ़े नौ सौ का भरा था।
साढ़े नौ सौ का।
हम्म।
अच्छा, तो दो हज़ार बाईस में आप किसको देखना पसंद कर रहे हैं, यही सरकार या फिर कुछ परिवर्तन बदलाव?
अब क्या बताएँ सब लोग कहें सो हम कहें।
हाँ, नहीं तो सबका आ, और सभी लोगों का वोट तो बराबर है ना।
हाँ। हाँ।
चलो ठीक है।
अब लोगों ने तो कहना सक रहे अपनी तो हम कह सक रहे हैं।
हाँ, किसको दोगे आप?
हम जो मतलब सुविधा कर रहे हैं उसी को देंगे।
अच्छा, जो सुविधा करेगा उसको।
हम्म।
तो बताइए भैया। तो भैया आपका नाम क्या है?
मेरा नाम सत्यपाल है।
सत्यपाल। तो 2022 का चुनाव काफ़ी नज़दीक आ गया है, जानकारी है आपको। सभी दल अपनी बड़ी बड़ी रैलियां कर रहे हैं, छोटे छोटे दल भी अपनी बहुत सारी ताकत दिखा रहे हैं। तो 2022 में आपको क्या लग रहा है, 2022 में किसकी सरकार लग रही है आपको? यही सरकार ठीक है या बदलाव देखना चाहते हैं, या सपा, भाजपा, कांग्रेस, बसपा, किसको देखना चाहते हैं?
हम तो साहब जिसको जिसको जो हमको लाभ दे रहा है उसी को देखना चाहते हैं।
लाभ तो सभी सरकार देती है।
हाँ जो आगे फिर आगे चल के पता लगेगा क्या होता है तब सोच समझ के।
लाभ तो सभी सरकार देती नहीं, जो जो आपका जो मत हो वो बताइए ना आप।
मत क्या मत तो यही ये
आप किसान हैं या मजदूर हैं? किसान।
हम मज़दूर हैं।
किसान हैं।
हाँ किसान मज़दूर कुछ भी समझ लो आप लेकिन हमको तो यही लग रहा है कि सरकार यही ठीक है।
ये ठीक है।
हाँ।
आ, सिलेंडर पेट्रोल कोई भी महंगाई काफ़ी चरम पे है सरसों का तेल है। लोग इसको मुद्दा बनाकर चल रहे हैं लोग नाराज़ हैं किसान नाराज़ है छोटे जानवरों से भी। आप आपको क्या लग रहा है?
ऐसा साहब सरकार तो कोई भी बन जाए सरकार कहीं से लाएगी तो आती नहीं। तो सरकार तो यहीं से लेगी और यहीं से देगी किसी की सरकार बन जाए।
हम्म।
लेकिन हमको ये ये है कि ये गुंडागर्दी ख़त्म है।
अच्छा गुंडागर्दी की वजह से आप भाजपा को चुन रहे हैं।
हाँ जी।
तो पाँच साल पहले क्या गुंडागर्दी थी?
हाँ जी।
पाँच साल पहले क्या गुंडागर्दी थी?
गुंडागर्दी।
हाँ। नहीं बताइए। चलिए कोई बात नहीं आप बताना नहीं चाह रहे हैं। और भी लोग हैं भैया से मैं दोबारा से पूछ रहा हूँ और अभी आ रहा हूँ आप लोग के पास भी। तो भैया आपकी बात अधूरी रह गई थी।
हाँ जी।
तो जैसे मैं आपको दोबारा रिपीट कर दे रहा हूँ तो 2022 का चुनाव काफ़ी नज़दीक आ गया है।
हम्म।
सभी छोटे बड़े दल अपनी दमखम दिखा रहे हैं बड़ी बड़ी रैलियाँ कर रहे हैं। तो आपके गांव का क्या माहौल रहेगा किसके पक्ष में ज़्यादा रहेगा?
अभी फ़िलहाल तो देखो मैं कुछ कह नहीं सकता हूँ किसके पक्ष में रहेगा। अभी भी हालांकि आप कह रहे हो कि टाइम नहीं रहा है लेकिन अभी थोड़ा बहुत तो टाइम है ही। अभी इतनी पार्टी हाँ अभी इतनी पार्टियां ज़ोर शोर से मतलब एडवर्टाइजमेंट और जो भी होता है वो कुछ कर नहीं रही हैं तो उसके अकॉर्डिंग अभी हम कुछ कह नहीं सकते हैं।
नहीं थोड़ा बहुत तो है।
लेकिन जहाँ तक होगा तो अभी कुछ कह नहीं सकते ना यार।
नहीं कुछ तो होगा ना गांव में चर्चा होती होगी क्योंकि हर एक गांव में राजनीति तो ज़रूर होती है प्रधान होते हैं वहीं से राजनीति स्टार्ट की जाती है।
हम्म,
तो ये आ, ऐसा नहीं है कि गांव में कहीं राजनीतिक चर्चा नहीं चल रही हो चर्चा तो चलती होगी आप भी वहाँ बैठते होंगे आपने भी बहुत सारी बातें सुनी होगी क्या किसका लगता है आपको माहौल?
अ, मैं कुछ इस रिगार्डिंग अभी नहीं बता सकता।
अच्छा नहीं बता सकते।
नहीं।
तो दादाजी नमस्ते आपका नाम क्या है?
श्याम सिंह है।
अच्छा तो 2022 में आपको क्या लग रहा है? 2022 में जैसे काफ़ी चुनाव नज़दीक आ गए यही मैं सबसे सवाल एक ही पूछ रहा हूँ क्योंकि हम लोग chunav yatra निकाल रहे हैं इसलिए। इस सरकार से आपको क्या क्या परेशानियाँ या आपको परेशानियाँ हैं या नहीं हैं?
परेशानी का जल भरा चल रहा है ये देखो सड़क पर क्या हाल है ये हैं?
अच्छा, तो आ, क्या परिवर्तन देखना चाहते हैं आप 2022 में?
हाँ, अब परिवर्तन होगा तो अब हम थोड़ी के लिए कर दें परिवर्तन जो।
नहीं, एक एक वोट से भी तो विधायक बन जाता ना।
अरे एक एक सब बनता है, आपकी बात मानेंगे।
हम्म।
एक जगह जब समस्या हल है नहीं बताओ।
प्रधानमंत्री का वोट और आपका वोट बराबर है। आप कह रहे हैं मेरे, मेरे करने से कुछ नहीं होगा।
ना है पे हमारे करने से जब होता तो ये खड़ंजे देखना क्या कहते हैं, पानी भराव चल रहा है यहाँ पे।
यहाँ के विधायक कौन है?
हरिओम यादव।
हरिओम यादव जी। तो यादव जी आए नहीं आपके गांव में?
आए आ तो होते तो, तो ये बनी जाता न हमारे यहाँ ना आए।
आए नहीं कभी? वो क्या समाजवादी पार्टी से हैं?
जी हमें ना मालूम पर समाजवादी के पास है यहाँ।
नहीं, प्रसपा तो अभी बनी चुनाव के बाद, समाजवादी पार्टी से, सपा से ही है अब तो।
हाँ, सफाई से पहले सफाई से रहे।
हाँ चलिए, तो सपा और प्रसपा का जो गठबंधन हो गया इसको आप किस नज़रिए से देखते हैं?
अब हमें कुछ नहीं देख पाएंगे।
अच्छा, तो आपको क्या लग रहा है 2022 में क्या रहेगा आपका माहौल आपके गांव का?
अब हम क्या बता रहे क्या रहेगा इस
नहीं, आ- आप तो काफ़ी मतलब काफ़ी बड़े हैं, यहाँ पे चर्चा होती होगी, आप काफ़ी प्रतिष्ठित आदमी हैं।
यहाँ तो अपने समाज का आ जाए कुशवाहा समाज का तो दे देंगे वोट किस।
कुशवाहा समाज का babu singh kushwaha का नाम भी आपने सुना होगा,
हाँ हाँ बिल्कुल सुनाओ, आए भाई बिन को दे दें।
वो आ जाए उनको भी दो।
हम्म।
जैसे अगर अ, उन्होंने किसी से गठबंधन कर लिया तो?
गठबंधन कर ला तो देखी जाए। अब अब तो मौजूद हालत की बात बता रहे हैं हमें।
अच्छा,
हम्म।
तो आप लोग देख सकते हैं कि और भी लोग हैं यहाँ पे। मैं और लोगों से अभी तो एक दादाजी, एक अ, भैया जी और बैठे हैं, मैं भैया जी से पूछना चाहता हूँ, आपका नाम क्या भैया?
कैलाश कुशवाहा।
अच्छा, कैलाश कुशवाहा जी। तो आपको क्या लग रहा है 2022 में किसकी सरकार बन रही है?
सरकार वैसे तो मान के चलो जल अधिकार मंच यानी माननीय babu singh kushwaha जल अधिकार मंच पार्टी चुनाव चिन्ह कीप।
jan adhikar party. हाँ। अच्छा
वैसे हमारी पार्टी तो वही है
अच्छा
और मान लो लड़ेंगे चुनाव तो फिलहाल मैं वहीं के लिए है।
अच्छा, तो आपका नाम क्या है?
हाँ।
हाँ सत्यनारायण।
तो जैसे 2022 का चुनाव नज़दीक आ रहा है, हम लोग chunav yatra निकाल रहे हैं, तो इसी सिलसिले में मैं आपसे आपके गांव में बात करने आया हूं कि 2022 में यहाँ पे आपको किसका माहौल लग रहा है?
वो तो bjp को ही लग रहा।
यहाँ पे bjp का।
हाँ क्लियर।
अच्छा, तो जैसे अ, यहाँ पे अ, एक और काफ़ी लोग यहाँ पे कह रहे हैं कि सपा की भी बोल रहे हैं, कोई जन अधिकार babu singh kushwaha का बोल रहा है, जल भराव की समस्या है यहाँ पे।
हम्म।
तो यहाँ पे अ, जल भराव के अलावा और भी कोई समस्या है आपको, कोई स्थानीय मुद्दे हो?
जल भराव ये दोनों तरफ नाली बन जाएगी तो आपका पानी जो है उधर निकल जाएगा।
ये बन रही है।
ये तो बनेगा ही, ये वाला समस्या करवाओ ना आप।
अच्छा अच्छा, इधर आ जाइए इधर।
हाँ।
तो जैसे इस सरकार से आपको कोई परेशानी नहीं है?
नहीं कोई परेशानी ना है ना।
नहीं है। महंगाई कोई अ, यहाँ पे मायना नहीं रखेगी।
महंगाई तो खैर अनाप शनाप है, ऐसी बात नहीं भाई साहब।
महँगा तो है, महंगाई तो है।
लोग कहते हैं क्योंकि इटावा के आसपास firozabad में या मैनपुरी में लोग कहते हैं कि छुट्टा जानवर बहुत ज़्यादा है, तो छुट्टा जानवर से भी परेशानी बहुत हो रही है किसानों पर।
हाँ ये भी बात सही है आपकी कि छोटा जानवर बहुत मान लो रात रात तो रात रखा रहे यार में पन्ने पर तो।
रातों रात रखा रहे हैं।
हाँ।
वो फिर भी आप बोल रहे हैं कि bjp को वो क्यों बोल रहे हैं आप फिर
हाँ ये
बताइए?
गल्ला मिल रहा और क्या मिल रहा है वो
गल्ला मिल रहा है यही बात गल्ला मिल रहा फ्री इसलिए।
नहीं, गल्ला गल्ला की बात की जाए तो गल्ला तो अभी चुनाव की वजह से लोग विपक्ष बोल रहा है, चुनाव की वजह से अभी केवल मार्च तक के लिए है, मार्च में चुनाव खत्म हो जाएगा, उसके बाद गल्ला नहीं मिलेगा फ्री में।
अच्छा।
इसको आप फिर किस नज़रिए से देखेंगे?
चलो फिर तो सपा को जाएगा फिर वोट और हुआ सपा को जाएगा फिर ये बात आप कह रहे हैं।
हम्म? नहीं, वो मैं नहीं कह रहे, वो आपका मत है, आप किसी को दो, मुझे मतलब नहीं है।
हाँ वो तो
मैं मैं, मैं चुनावी माहौल पता कर रहा हूँ। जैसे आ, अभी मतलब आप भावनाओं में क्यों बह रहे हैं? अभी आप भाजपा की बोल रहे थे, तुरंत सपा की बोल रहे हैं, भावनाओं में क्यों बह रहे हैं आप?
अरे आप आप पहले तो ये नाली फाली बनवाओ ये पानी फानी बहुत भर रहा
अरे हम हम कहाँ बनवाएंगे, वोट आप देते हैं ना, आप अपनी समस्या पहुंचाइए, मैं आपकी बात को पहुंचा रहा हूँ वहाँ।
चलो अब और किसी को बुलवाओ हमने <laughs> और क्या
तो चलिए आ, आ, कुछ दादाजी ने बोला नहीं है, दादाजी भावनाओं में बह रहे हैं। तो आपका नाम क्या है?
मेरा नाम रामदेव है।
रामदेव। तो आपको 2022 में क्या लग रहा है, आपको 2022 में किसकी सरकार आपको लग रही है कि आएगी, या कोई और परिवर्तन देखना चाहते हैं? सरकार से कोई परेशानियां हो रही हैं या नहीं हो रही हैं?
मैं विधानसभा सुखवा से हूँ।
सुखवाबाद से हैं आप?
सुखवा से, अठानवे विधानसभा से।
हाँ हाँ।
हमारा मतलब ये है, हम निषाद समाज से हैं जी।
अच्छा, आप निषाद समाज से हैं।
हमें आरक्षण मिलेगा तो हम bjp को वोट दें।
अभी संजय संजय निषाद जी संजय निषाद जी की जो लखनऊ में आ, रैली हुई थी, उसमें जैसे सुनने में आया कि संजय निषाद अभी bjp से रुष्ट चल रहे हैं।
हाँ, संजय निषाद, हाँ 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 हाँ, रुष्ट चल रहे हैं।
रुष्ट चल रहे हैं।
उन्होंने ये बोला था कि सत्रह तारीख को लखनऊ चलो, आज आज आपका क्लियर होगा।
गए थे लखनऊ आप?
हम नहीं गए थे, हमारे गांव से और लोग गए थे, अपने काम में बिजी थे, इसलिए हम नहीं गए।
हाँ अच्छा अच्छा।
तो हमारा मतलब ये है कि हमें अगर सपा आरक्षण देगी तो सपा को वोट देंगे और bjp आरक्षण देगी।
नहीं, आप ऐसे कहिए ना कि जहाँ संजय निषाद जी जाएंगे वहाँ जाएंगे,
हमें तो बस समाज से मतलब है अपने से।
समाज से मतलब है।
हाँ, हम तो समाज के हिसाब से वोट देंगे।
तो क्या लग रहा है bjp से संजय निषाद दूर चले जाएंगे?
अगर सपा से टिकट, सपा से टिकट मिलती है सुखवा से ओम प्रकाश वर्मा को तो हम वोट देंगे।
हाँ, ओम प्रकाश वर्मा।
हाँ, ओम प्रकाश वर्मा जी की।
मुझे ये बताइए, संजय निषाद जी हैं जो, वो भाजपा से अलग जाएंगे या वो
हमारा वोट जाएगा समाज के हिसाब से जी, पार्टी के हिसाब से नहीं देंगे हम, समाज के हिसाब से देंगे।
समाज के हिसाब से, पार्टी के हिसाब से नहीं, समाज के हिसाब से। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कुछ निषाद समाज के लोग भी हैं, वो लोग बोल रहे हैं कि समाज के हिसाब से वोट देंगे, आ, जो निषाद पार्टी है संजय।
हर आदमी अपना अपना समाज देख रहा है।
अच्छा।
यादव वर्ग में चले जाइए आप, यादव को देखेगा।
हम्म
आप जाटों में चले जाइए तो मायावती को देखेगा।
हम्म।
हमारा एक संजय निषाद और मुकेश सहनी जी
हाँ, मुकेश सहनी वीआईपी।
बी I party से दो हमारे वे आए हैं नेता लोग उभर के, हम उनको ही सपोर्ट करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा।
हाँ।
अगर एक्स वाई जेड उनका उनका जनाधार कम मिल, मिल रहा है, फिर हम देखेंगे सुखवा से ओम प्रकाश वर्मा जी को टिकट मिल रहा है किसी भी पार्टी से हमारी बिरादरी को टिकट मिलेगा तो हम वोट देंगे, किसी को दें।
अच्छा, आप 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 जातिगत चुनाव होगा आपके लिए।
हमारे यहाँ तो जाति चुनाव है।
अच्छा, जातिगत चुनाव है। एक और हमारे साथ युवा हैं, भैया कितने में पढ़ाई कर रहे हैं आप?
हाई स्कूल है मेरी इस बार।
हाई स्कूल है इस बार। तो अभी वोट वगैरह तो बना नहीं होगा, घर में चर्चा होती होगी राजनीति की,
नहीं। वो तो jan adhikar party की होती है।
jan adhikar party की चर्चा होती है आपके आपके घर में।
हाँ। या
तो जैसे आपका पूरा घर jan adhikar party पे जाएगा।
यस।
अच्छा, तो jan adhikar party क्यों?
कि वो हमारी कास्ट की इस वजह से।
अच्छा, कास्ट की कास्ट की वजह से।
हाँ भाई।
अच्छा, जैसे आ, इस गांव में ज़्यादातर आपको किसका बहुमत लग रहा है, किसके ज़्यादा वोट पड़ेंगे?
ये तो नहीं बता सकते।
ये नहीं बता सकते आप, चलिए कोई बात नहीं। तो यहाँ पे काफ़ी युवाओं भी हैं और भी लोग हैं, भैया से पूछ रहा हूँ, छोटे हैं अभी पर कोई बात नहीं। पूछता हूँ, आपका नाम क्या है?
अनिकेत कुशवाहा।
अनिकेत कश्यप। आपको क्या लग रहा है 2022 में? यहाँ आ जाइए क्योंकि गाड़ी वगैरह बहुत आती हैं। आप पढ़ाई कर रहे हैं, कितने में पढ़ रहे हैं?
नाइन्थ क्लास में।
नाइन्थ में। वो हाई स्कूल में आप नाइन्थ में, एक क्लास पीछे हैं, मतलब एक साल छोटे हैं।
हाँ। Yes sir.
तो 2022 में आपको क्या लग रहा है?
क्या लग रहा है सही लग यस सर।
चुनाव जानते हैं, चुनाव क्या होता है? चुनाव जानते हैं आप?
हाँ हाँ।
वोट पर वोट डालते होंगे जब आप देखते होंगे इधर उधर की यहाँ वहाँ वोट डल रहे हैं, तो क्या लग रहा है आपको 2022 में?
हाँ हाँ देखते हैं।
हाँ, गाँव में आपके घर में चर्चा होती होगी, गाँव में भी बहुत सारी चर्चा होती होगी। नहीं जानकारी आप?
नहीं।
चलिए कोई बात नहीं। तो नमस्ते दादाजी, आपका नाम क्या है?
राम प्रकाश।
तो हम लोग चुनाव यात्रा निकाल रहे हैं, जो 2022 का चुनाव आ रहा है, 2022 का चुनाव आ रहा है, तो इस चुनाव में हम लोग chunav yatra निकाल रहे हैं, गांव-गांव जा रहे हैं, माहौल पता कर रहे हैं किसका ज़्यादा है।
हाँ हाँ।
तो आपके गांव में बात की जाए तो सभी पार्टियों के लोग हैं, और कुछ लोग कह रहे हैं कि समाजवादी पार्टी, कोई कह रहा है भाजपा, कोई कह रहे हैं jan adhikar party, कोई कह रहे हैं निषाद पार्टी। तो आपको क्या लग रहा है 2022 में क्या किसका माहौल आपको लगेगा
जिसका माल मिलेगा उसका वोट देंगे।
माहौल के हिसाब से?
माल हिसाब से।
इस आ, इस सरकार से कोई परेशानियां तो नहीं है?
हमें कोई परेशानी नहीं है।
कोई परेशानी नहीं। आप किसान हैं?
कोई परेशानी किसान है।
छुट्टा जानवर का बहुत मुद्दा आ रहा है। छुट्टा जानवर अभी अंकल जी भी कह रहे थे कि रात रात भर हम लोग खेतों में रखाते हैं।
परेशानी है बहुत।
अभी आप कह रहे परेशानी नहीं।
<laughs> ये गैया की परेशानी और कहाँ है?
हाँ, अभी भैया एक भैया बोल रहे थे पेट्रोल बहुत महंगा हो गया, सौ रुपये लीटर, पचानवे।
गैया की परेशानी है। पेट्रोल पेट्रोल कहीं महंगा नहीं है।
नहीं है महंगा भैया, मैंने ही डलाया अभी पचानवे रुपये, हाँ अभी डला के आए थे हम।
पचानवे रुपये। अबे चौहत्तर रुपये आती पचानवे हो गई है। अजय ध्यान रख।
जानकारी नहीं आपको?
अब हमें जानकारी ना है।
अच्छा, आपको जानकारी नहीं है।
कोई बाँध नहीं है हमारे पास कोई बाँध नहीं है।
हाँ, अच्छा, आपके पास वाहन नहीं है इसलिए।
हाँ।
वाहन नहीं है आपके पास।
नहीं।
आ, किससे जाते हैं आप दूर दूर? साइकिल से, और उसके बाद बस पे,
साइकिल से बस से टेम्पू से और
टेम्पू से। तो जैसे आप आपके लड़के बच्चे भी होंगे, वो क्या कर रहे हैं अभी?
बाहर रह रहे।
बाहर रह रहे।
हाँ।
बाहर क्यों रह रहे हैं?
कमाए रहे मजदूरी कर रहे मजदूरी कर रहे पढ़ाई की।
पढ़ाई नहीं की उन्होंने? पढ़ाई नहीं की? हाँ, तो आपने पढ़ाया तो होगा ही, पढ़ाई भी की होगी उन लोगों ने।
हाँ।
तो तो आपको लग रहा है इस सरकार से आप बोल रहे हैं परेशानियां भी हो रही हैं और आप बोल रहे हैं परेशानियां नहीं भी हो रही हैं, तो ये आप एक चीज़ बता दीजिए मुझे, क्योंकि आपके जो बच्चे हैं इस गांव को छोड़ करके बाहर दूसरे प्रदेश में नौकरी कर रहे हैं आप बता रहे हैं, तो यहाँ पे क्या रोज़गार नहीं है उनका?
कोई रोज़गार नहीं है।
रोज़गार नहीं है। तो 2022 में किसको देखना पसंद करेंगे, भाजपा या कोई अदर दूसरी पार्टी?
अब देखें कौन पार्टी में घुसे।
अच्छा, आप समय के हिसाब से चलेंगे। तो और भी लोग हैं, काफ़ी लोग, मैं आ, अंकल जी से बात करता हूँ। तो आपका नाम क्या है? नाम बताओ।
लायक सिंह।
लायक सिंह।
हाँ जी।
2022 में आपको क्या लग रहा है किसकी सरकार आ रही है, क्योंकि chunav yatra हम लोग निकाल रहे हैं।
भाजपा ही बनेगी।
भाजपा की क्यों?
भाजपा सही काम कर रही जहाँ से ना।
अरे ये लोग ये लोग कह रहे हैं कि परेशानी हो रही है भाजपा से।
अरे परेशानी होते परेशानी होती है और में जो है बहू बहू होती है, परेशानी तो होती है थोड़ी बहुत।
किसान है आप, छोटा जानवर से परेशान नहीं है,
हाँ किसान है। अरे भाई रखाए रहे उसे आते हम कुछ कोई परेशानी ना है बनी रहा हाँ रखाता रहेंगे।
सिगरात रखा रहे रखाते रहेंगे।
लठ लठन तो ठीक है।
अच्छा, लठ से ठीक है।
<laughs>
अच्छा, लठ लठ आप लठ के ऊपर किसको निशाना साध रहे हैं? <laughs> बताइए ना आप।
अरे हमने बता सकते क्या कछु ना।
नहीं तो लठ का नाम कहाँ से आ गया?
अरे अपन रखाए रहे जो है जानवर ज़्यादा से कोई परेशानी ना है।
<laughs> नहीं तो लठ का नाम कहाँ से आया ये तो बताइए।
ठीक है अपन देखो हमारे में तो जो है
पाँच साल पहले की सरकार कैसी लगी समाजवादी पार्टी की?
सही लगी और कैसी लगी वो जो सही आई है सही लगी।
बस सही लगी थी।
हाँ सही लगी और सही लगी।
लठ का कहाँ से आया ऑप्शन आपके पास? तो चलिए कोई बात नहीं। तो 2022 में आप भारतीय जनता पार्टी देखना चाह रहे हैं?
और देखिए रहे भारतीय जनता पार्टी।
नहीं मतलब मुझे आपका समझ में ही नहीं आ रहा आप क्या कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी।
अरे तो भाई भारतीय जनता पार्टी देखना रहे, देखिए रहे क्या साले यहीं देखा देखा।
अच्छा, तो इस सरकार से आपको परेशानी नहीं है कोई भी?
अरे क्या परेशानी, कुछ परेशानी ना।
छुट्टा जानवर से आ, बता ही दिया आपने, आ, और आ, कोई यूरिया डीएपी वगैरह की बहुत समस्या आई थी।
अरे छोटा जानवर से तो परेशानी है, छोटा जानवर से परेशानी। अरे तो ये तो आती रहती है, जीवन है, जीवन का संघर्ष है।
अच्छा
हाँ जीवन का संघर्ष है, कोई परेशानी ना है, ये तो आती रहती है।
अच्छा अच्छा। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ के कुछ स्थानीय मुद्दे भी आ, कुछ लोगों ने बताए हैं। ये कहा है कि उधर से
हाँ भैया बने रहे जीवन का संघर्ष है, ये तो मुद्दा बने ही रहता है, ये तो जीवन का संघर्ष है।
हाँ जीवन का संघर्ष है।
आओ ये तो परेशानी आती है और चली जाती है।
जैसे आ, आपके बच्चे भी होंगे आ, या इस सरकार में लोग कह रहे हैं कि बेरोजगारी भी बहुत है।
अरे वो तो सब है बेरोजगारी। अब प्रधान जी आए करो।
अच्छा, प्रधान जी आ गए।
हाँ प्रधान जी से करो।
तो यहाँ के जो ग्राम के प्रधान जी हैं, मैं उनसे ही बातचीत करना चाह रहा हूँ। देखते हैं आ, क्योंकि अभी इनसे मुलाकात हुई है।
तो प्रधान जी नमस्ते, हम लोग मीडिया से हैं और 2022 का चुनावी सर्वे पता कर रहे हैं।
नमस्ते जी। हम्म हम्म।
तो हम आ, जैसे 2022 का चुनाव काफ़ी नज़दीक आ रहा है और सरगम सरगर्मियाँ काफ़ी तेज़ हो गई हैं, छोटे दल हों बड़े दल हों, भरपूर रैलियाँ कर रहे हैं, बड़ी बड़ी रैलियाँ कर रहे हैं।
हम्म हम्म। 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 हम्म।
तो क्या लग रहा है आपको 2022 में किसकी सरकार आपको लग रही है, किसकी बन सकती है, किसकी नहीं? परिवर्तन देखना चाहते हैं, सरकार से परेशानियां हो रही हैं या नहीं? ये गली भी आप बनवा रहे हैं तो इसको किस नज़रिए से देखते हैं?
हम्म। अरे भाई अब हमें तो दोनों सरकारें टक्कर की लग रही हैं, हम कौन की अब क्या कहते हैं, जब समय आएगा अगला तब बता देंगे आपको। हम क्या कह सकते हैं अब हम।
अच्छा, नाम क्या है आपका?
हमारा नाम वीरेंद्र सिंह प्रधान जी है।
वीरेंद्र सिंह प्रधान जी।
हाँ
तो जैसे यहाँ के कुछ स्थानीय लोग हैं वो कह रहे हैं ये जो रोड है इसमें जल भराव की समस्या बहुत है, आप जल
हाँ हाँ। बाकी बाकी मैंने अभी बांधना सर्वे करवा दी है और ये अभी दो चार दिन में ही काम लग जाएगा इसका।
इस वाली रोड का
इस इस रोड का नहीं लग जाएगा, ये नाली का लगाएंगे हम।
नाली का हो जाएगी, हो जाएगी व्यवस्था।
हाँ नाली का लगाएंगे, रोड तो मेरे हाथों में नहीं है। हाँ नाली की व्यवस्था हो जाएगी जी।
अंकल जी सुन लेना, हो रही है व्यवस्था।
ना नाली की व्यवस्था हो रही है, अब लोग नहीं बनवाने देते, इधर कर लो उधर कर लो, रोड से चार दो मीटर तो दूर से बनाएंगे ही बनाएंगे।
लो, लो, लोग क्या कहते हैं?
लोग कहते हैं अरे रोड से ही बनाए थे, और रोड से दो मीटर हटेगा बनाएंगे।
अच्छा, आपको आप ये कह रहे हैं यहाँ पे दो तीन दिन में कार्य चालू हो जाएगा, प्रस्ताव तो हो गया होगा आपका पूरा, करवा दिया आपने।
हाँ हाँ दो चार पाँच दिन में काज चालू कर देंगे। हाँ हाँ प्रस्ताव करवा दिया है मैंने।
तो जैसे आ, कुछ तो लग रहा होगा आप दोनों टक्कर बता रहे हैं, सरकार से परेशानियां भी हो रही हैं क्या?
परेशानी का है, अब दोनों आवे तो दोनों गरमाट आवे, कुछ नहीं कह सकते सरकार के बारे में। अब कौन की सरकार बने, अब हम क्या कह सकते हैं अब।
अच्छा अच्छा, अभी आप अच्छा अच्छा, यहाँ पे जातिगत चुनाव भी बहुत हो रहा है, जाति के हिसाब से भी क्या वोट डलेंगे यहाँ पे?
हाँ अब ये तो नहीं कह सकते, जाए जैसा दिखेगा।
नहीं, आप तो प्रधान जी हैं ना, यहाँ की जानकारी होगी आपको।
हाँ है हाँ अब कुछ नहीं कह सकते किसी के बारे में हम।
अच्छा, तो आपको कितने मत मिले थे
हमें मिले थे चौदह सौ चौदह सौ अठासी वोट मिले थे हमें।
इस बार? पहली बार प्रधान बने या पहले भी रह चुके?
हाँ पहली बार मिले, पहली बार बने।
पहली बार। कितने से जीते आप?
हम जीते एक से सड़सठ, एक सौ सड़सठ वोट से।
एक सौ सड़सठ। तो देख सकते हैं ये प्रधान जी थे हमारे साथ, ये ये जो एक सौ सड़सठ वोटों से जीते हैं। जो इनकी जो यहाँ के आसपास के गांव के लोग शिकायत कर रहे थे वो शिकायत भी आज दूर हो जाएगी। आ, कह रहे थे कि यहाँ पे जो जल भराव की बहुत समस्या थी, तो प्रधान जी कह रहे हैं कि एक दो दिन में इसका कार्य चालू हो जाएगा, इन्होंने प्रस्ताव जारी कर दिया है। तो इसके अलावा और भी कुछ कहना चाहेंगे? गांव का विकास आपका कैसा चल रहा है?
अरे सबका विकास और सबका साथ, सबका विकास ही करा रहे और क्या है सब।
bjp का नारा ही है।
हाँ हाँ तो bjp का नारा तो है, मगर नारा तो सबका ही है, सबका विकास और सबका साथ नारा क्या है, सब सबका ही है वो तो। हाँ काम बढ़िया चल रहा।
अच्छा, कार्य ठीक चल रहा है आपका?
हाँ अब जनहित,
ये ये जल ये जल भराव के अलावा और कहीं तो आप लोगों को समस्या नहीं है?
हाँ सुनिए, ये तो जनहित की बात है, जो जनता इन्हें को पूछिए काम कैसा चल रहा है, प्रधान जी कैसा करा रहे हैं, उधर उधर वो पूछ लीजिए सबको लोगों को,
अच्छा, हम्म
काम और भी गली हो रही है और ये भी काम चल रहा है, मान लो ये नपेगाँव है।
हम्म क्या कह रहे हैं आप?
उन्हें सब जनता को पूछिए।
हमारे को काम है रहा है वहाँ हाँ बढ़िया काम है रहा हमारे।
प्रधान जी आपका काम कर रहे हैं? सही है प्रधान जी, बढ़िया है।
हाँ प्रधान बढ़िया है बढ़िया है।
तो प्रधान जी बढ़िया लग रहे हैं क्योंकि कार्य चल रहा है।
बधान मौजा पड़ता है मेरा firozabad में और firozabad जिला है।
हाँ नहीं, वो मैं मुझे जानकारी sirsaganj विधानसभा firozabad जिला है। तो आप लोग देख सकते हैं प्रधान से ज़्यादातर लोग सभी लोग खुश हैं और इनका कारोबार भी ठीक चल रहा है। तो आप लोगों को आज के जो मैंने chunav yatra दी है, मैंने sirsaganj विधानसभा की दी है। तो इसी प्रकार की और आप chunav yatra आप देखना चाहते हैं तो आप इसी प्रकार की chunav yatra देखते रहिएगा। धन्यवाद।